अगर आपको भी कुछ इस प्रकार से Instagram trending three best friend T-shirt name video edit करना है, आजा बॉस सिखा देंगे। तो चलिए अब इसका एडिटिंग सीख लेते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए अब आपको ले चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर। तो सबसे पहले गूगल को ओपन करके technical Sujit लिख करके सर्च करना होगा। एक नंबर पे जो वेबसाइट आएगा उसको आप ओपन कीजिएगा। सर्च वाला आइकन पे क्लिक करके आपको सर्च करना है बेस्ट फ्रेंड। किस प्रकार से लिखना है आपको स्क्रीन पर देखने को मिल जाएगा, लिख करके आप सर्च कीजिएगा। एक नंबर पे जो पोस्ट आएगा उसको आप ओपन कीजिएगा। इतना हो जाने के बाद आप नीचे चलिएगा, नीचे आपको देखने को मिल जाएगा फोटो क्रिएटर लिंक, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। जैसे ही क्लिक कीजिएगा कुछ इस प्रकार से ओपन होकर के आ जाएगा। सबसे पहले आपको लॉगिन करना पड़ेगा, हम पहले से ही लॉगिन हैं। अगर आपको लॉगिन करने नहीं आता है तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं, इसमें आपको बताए हैं किस प्रकार से आप लॉगिन हो सकते हैं। अब इसमें आपको जिस टाइप का फोटो एडिट करवाना है उस टाइप का प्रॉम्प्ट लिखना होगा। हम एक प्रॉम्प्ट लिख करके रखें तो चलिए उसको हम पेस्ट कर देते हैं। बस यहाँ पर आपको नाम चेंज करना है। अगर आप चाहते हैं कि तीन बेस्ट फ्रेंड हो या फिर चार हो, पांच हो, जितना चाहे उतना यहाँ पर लिख सकते हैं। जैसे कि आप सब देख सकते होंगे इन थ्री के जगह पर आप फोर लिख सकते हैं, फाइव लिख सकते हैं, जितना लिख सकते हैं वो आपके ऊपर है। उसके आगे आपको देखने को मिल जाएगा नाम Sujit, Nitish, Manish. इसमें अगर आप चार लड़का का बनाना चाहते हैं तो चार नाम लिखना होगा, अगर तीन लड़का का बनाना चाहते हैं तो तीन नाम लिखिएगा। आप सब समझ गए होंगे। इतना हो जाने के बाद अब आपको कुछ नहीं करना है। अगर टी शर्ट वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इतना हो जाने के बाद अब फोटो बनवाने के लिए क्रिएट वाला बटन पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा, उसके बाद फोटो एडिट करके आप सबको दे देगा। लेकिन उससे पहले वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो कुछ इस प्रकार से बना करके दे दिया, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। इसमें से आपको जो अच्छा लगता है उस पर आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद डाउनलोड करने के लिए थ्री बटन पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद डाउनलोड बटन पे क्लिक करके इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा। इतना हो जाने के बाद अब आप वी एन ऐप को ओपन कीजिएगा। तो चलिए वी एन ऐप को ओपन कर लेते हैं। अगर आपके मोबाइल में नहीं है लिंक दे देंगे नीचे, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। प्लस वाला आइकन पे क्लिक कीजिएगा, न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करके फोटो पे क्लिक कीजिएगा। जो फोटो अभी आप बना करके सेव किए उसको आप ऐड कीजिएगा, नेक्स्ट वाला बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। अब इसका जो फॉर्मेट है वो मुझे रील वाला चाहिए, तो यहाँ से आप ओरिजिनल पे क्लिक कीजिएगा, नौ बाई सोलह पे क्लिक कीजिएगा, फोटो पे क्लिक करके इसको आप छोटा कर दीजिएगा कुछ इस प्रकार से, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे।
बीच सेंटर में आप रख लीजिएगा। अब इसके पीछे बैकग्राउंड लगाना है। लगाने के लिए नीचे से आप आगे की तरफ चलिएगा, बीजी पे क्लिक कीजिएगा, इमेज पे क्लिक कर दीजिएगा तो इसी इमेज को ब्लर करके पीछे लगा देगा। अगर ब्लर को कम बेस करना चाहते हैं तो यहाँ से आप कर सकते हैं। तो हम लगभग इतना रहने देते हैं, उसके बाद हम डन पे क्लिक कर लेंगे। अगर ये जो फोटो है इसमें आप चाहते हैं बॉर्डर देना, देने के लिए आप यहाँ से बॉर्डर पे क्लिक कीजिएगा। जिस कलर का आप बॉर्डर लगाना चाहते हैं उस पर आप क्लिक कीजिएगा और जितना आपको लगाना है यहाँ से आप कम बेस कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ से थ्री कर लेते हैं, डन पे क्लिक कर देंगे। अब इसका जो साइज है आप जितना बड़ा रखना चाहते हैं रख सकते हैं, लेकिन आप रखिएगा बारह तेरह सेकेंड कर लीजिएगा। आगे का जो वाटर मार्क आएगा उसको आप डिलीट कर दीजिएगा। अब इसको सेव करना है। सेव करने के लिए एरो पे क्लिक कीजिएगा, क्वालिटी देख लीजिएगा, एक्सपोर्ट पे क्लिक करके इसको आप गैलरी में सेव कर लीजिएगा। अब इसमें मुझे ऑटो वेलोसिटी इफेक्ट अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए आपके पास Capcut App होना चाहिए, अगर नहीं है लिंक मिलेगा नीचे, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। Capcut App हमारे इंडिया से बैन है। इंडिया में चलाने के लिए आपके पास कोई सा भी एक वीपीएन होना चाहिए। हम यूज करेंगे सुपर वीपीएन। अगर ये आपके फोन में नहीं है, सबका लिंक मिलेगा नीचे, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो सेव हो जाने के बाद यहाँ से हम कट कर देते हैं। अब सबसे पहले आपको वीपीएन को ओपन करके कनेक्टेड करना होगा। कनेक्टेड हो जाने के बाद इसको आप कट कीजिएगा, फिर से आप गूगल को ओपन कीजिएगा, फिर आप प्लस वाला आइकन पे क्लिक कीजिएगा, सर्च वाला आइकन पे क्लिक करके technical Sujit लिख करके सर्च कीजिएगा। एक नंबर पे जो वेबसाइट आएगा उसको आप ओपन कीजिएगा। उसके बाद सर्च वाला आइकन पे क्लिक करके अब आपको सर्च करना है आई सी ए एल लिख करके आप सर्च कीजिएगा। एक नंबर पे जो पोस्ट आएगा उसको आप ओपन कीजिएगा। उसके बाद यहाँ से आप नीचे चलिएगा, नीचे आपको देखने को मिल जाएगा यूज this template, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। उसके बाद यूज टेम्पलेट इन Capcut, इस पर आप क्लिक कीजिएगा तो यह टेम्पलेट Capcut App में ओपन होकर के आ जाएगा। उसके बाद यूज टेम्पलेट पे क्लिक कीजिएगा। जिस वीडियो को अभी आप बना करके सेव किए उसको आप ऐड कीजिएगा, प्रीव्यू वाला बटन पे क्लिक कर दीजिएगा, थोड़ा सा लोडिंग लेगा। उसके बाद आपका वीडियो बना करके दे देगा, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। नीचे आप देख सकते होंगे कि प्रोसेसिंग में है, तो सबसे पहले इसको हम कंप्लीट होने देते हैं। प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाने के बाद सेव करने के लिए एक्सपोर्ट पे क्लिक कीजिएगा, क्वालिटी पे क्लिक कीजिएगा, क्वालिटी को आप इंक्रीज कीजिएगा, डन पे क्लिक करके save and share to TikTok इस पर आप क्लिक करके वीडियो को गैलरी में सेव कर लीजिएगा। तो हमें उम्मीद के साथ साथ पूरा विश्वास है कि ये एडिटिंग आप सबको अच्छा लगा होगा। अगर थोड़ा सा भी लगा हो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।